गदरपुर के कंबोज धर्मशाला में आम आदमी पार्टी के कारेकरता सुरेंदर कंबोज और हरवीर प्रताप सिंग ने पार्टी की होड़ से आगामे विधान सभा चुनाओं में टिकट न मिलने के कारण आम आदमी पार्टी की सदस्ता से इस्तिफा दे दिया है आम आदमी पार्टी के कारेकरता हरवीर प्रताप सिंग ने बताया कि जोर्नल प्रभारी और सहप्रभारी ने लोगों से मोटा पैसा लेकर उन्हें टिकट दिया है गंभीर आरोपों की धड़ी लगाते हुए उन्हो उन्होंने बताए कि वह पिछले कई सालों से पार्टी के लिए मेनद करते आ रहे हैं लेकिन चुनाओं में किसी और को टिकट दे कर आम आदमी पार्टी ने उनके साथ धोका किया है वहीं जोनल प्रभारी और सह प्रभारी को चोर बताते हुए उन्होंने अपनी कि वह शुरू से ही आम आदमी पार्टी में काम कर रहे हैं और लगातार पार्टी के लिए मेहनत किया है लेकिन गदरपूर विधानसभा सीट से आम आदमी पार्टी ने गलत व्यक्ति को टिकट दे कर उनसे चल किया है इस वज़े से आज वो आम आदमी पार्टी के सदस्त से इस्तिफादे रही हैं. को टिकट देंगे यह लोग त्याद पत्र दे रहा हूं हाँ अगर मेरे से बात कर ले त्याद पत्र दे रहा हूं पार्टी से चुट्टी बस आज लाश्ट है नराज होना तो सवबाविक था कि जब हम इस पार्टी में आए तो इस पस्ट बात हुई थी कि हम लोग यहां से चुनाव की चारी करेंगे क्योंकि आम आदमी पार्टी बिलकुल यहां पे नहीं पालती थी और हमने शुरू से लेकर के तनमन धन से इस पार्टी में काम करा और लगातार काम करते रहें बागी यह अपनी बात पर खरें नहीं उत्रे क्योंकि इस चीज को आड़े आती है यहां की अहलात हलात क्या थे कि यह लोग इतना पैसे से प्रभावित हो गए इन्होंने लोगों के कहने से गलत लोगों के हाथ में टिकर दी जिससे पार्टी को तो नुक्सान हुआ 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 जो हमारा अपना राई नितिक जीवन था वो भी इस आम आदमी पार्टी ने नास किया देखो जी आम आदमी पार्टी से तो जिस समय इन्होंने इस छेतर से प्रभारी नियुक्त किया था प्रभारी का मलना पर जिसको भी प्रभारी बनाते थे वही वेक्टिवस पार्टी से चुनाव लड़ता है तो हम लोगों ने जाहिर की अपनी नाराजगी और इस सिफ़ा हमने दे दिया था कि अब हमारा इस पार्टी से कोई किसी परकार का सरोगान नहीं है अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद